हेलो फ्रेंड्स, आप Mukesh Goyal. I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, आज एक बड़ा इशू है, उस पर हम बात करेंगे। और मुझे बहुत से स्टूडेंट्स ने मैसेजेस किए, बहुत से स्टूडेंट्स ने कॉल किए, बहुत अच्छा लगा। और वो बहुत अच्छा इसलिए लगा कि आप बहुत अवेयर हैं। किस बारे में? स्टूडेंट्स ने पूछा कि सर एक नोटिफिकेशन हमने पढ़ा था और उसमें ये लिखा हुआ था कि 1 जुलाई 2021 से PhD Compulsory हो जाएगी, ये बात लिखी हुई थी। तो नेट का फ़ायदा क्या है? जो नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट है, नेट जेआरएफ है, UGC NET जेआरएफ है, उसका फ़ायदा क्या है? क्या वो ना करें हम, क्या वो ख़त्म हो गया? ऐसा कन्फ्यूजन था बहुत सारे स्टूडेंट्स में। और जैसे ही जुलाई आई तो स्टूडेंट्स ने बात करना शुरू कर दिया और मैसेजेस और कॉल करना शुरू कर दिया। तो बहुत अच्छा लगा कि आप कितने अवेयर हैं, ठीक है ना, आप ऐसे ही तैयारी नहीं कर रहे, ये बहुत अच्छी बात है। तो आज हम उस कन्फ्यूजन को दूर करेंगे कि भाई नेट की ज़रूरी कहाँ पे है, या नेट ख़त्म हुआ है कि नहीं, नेट ज़रूरी है कि नहीं, PhD कहाँ ज़रूरी है, ये सारी बातें अभी हम करेंगे, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट के साथ करेंगे, ठीक है ना। मेरी बात समझ गए? इससे पहले एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि UGC NET का जो पेपर 1 है, कंपलसरी पेपर है, उसके Registration Open है। अगर आप विलिंग हैं तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। और पेपर 2 अगर किसी का इन्वायरमेंटल साइंस है, कोड नंबर 89, तो उसके भी Registration Open है। अगर आप विलिंग हैं तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इसके लिए जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिए हुए हैं उन पर आप फर्दर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। चलो हम बात करते हैं इस टॉपिक पे। मैं आराम से आपको एक चीज़ पढ़ के दिखा देता हूँ। Highlight of minimum qualifications for appointment of teachers in universities and colleges and measure of maintenance of standard in higher education. ये सारी काम इसलिए किया जा रहा है कि हमारी जो उच्च शिक्षा है, हायर एजुकेशन है, वो बहुत अच्छे स्तर पे जाए, ठीक है ना। तो टीचर अगर अच्छे आएंगे तभी हमारी हायर एजुकेशन बड़ी अच्छी होगी, ठीक है ना। ये तो बात की गई है। इसमें देखो, ये लाइन देखो, PhD degree will be mandatory, PhD degree आवश्यक होगी, ठीक है, for direct recruitment, direct recruitment के लिए, टू असिस्टेंट प्रोफेसर एपी के लिए इन यूनिवर्सिटीज फ्रॉम 1 जुलाई 2021। तो यहाँ पे आपको एक बात ध्यान रखनी है, अगर यूनिवर्सिटीज के अंदर, ठीक है ना, यूनिवर्सिटीज के अंदर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए हम अप्लाई करते हैं या वहाँ के रिक्रूटमेंट के लिए हमें PhD डिग्री मैंडेटरी है। यहाँ पे सिर्फ यूनिवर्सिटी की बात हुई है फ्रेंड्स, विश्वविद्यालय की बात हुई है, कॉलेजेस की बात नहीं हुई है, ठीक है ना, कॉलेजेस की बात नहीं हुई है। तो इस सारी की सारे जो इन्फॉर्मेशन जो अपने पास है, इसमें एक ही बात आपको मैं बता देता हूँ, की पॉइंट क्या है कि अगर आप यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हो, अगर यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जाना चाहते हो तो PhD Compulsory है। लेकिन कॉलेज के अंदर जो कॉलेज में लेक्चरर होते हैं उनको भी असिस्टेंट प्रोफेसर बोल देते हैं। कॉलेज के अंदर अगर आप as a lecturer assistant professor जाना चाहते हो तो वहाँ आज भी UGC NET ही ज़रूरी है। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? वहाँ आज भी UGC NET ही ज़रूरी है। कहाँ? कॉलेजेस के लिए। यूनिवर्सिटीज़ के लिए क्या किया गया है, PhD है वो मैंडेटरी कर दी गई है। ये कंफ्यूजन आपको दूर कर देना है। मेरी बात समझे कि नहीं समझे? ठीक है ना। हाँ, लेकिन कॉलेजेस में अगर आपको प्रमोशन चाहिए, आपको प्रमोट होना है कॉलेजेस में, तो वहाँ पे आपको आपको PhD डिग्री की जरूरत हो जाएगी। ठीक है ना, मेरी बात समझ रहे हो? तो UGC NET, देखो इस तरह से कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम इस तरह से थोड़ी है कि कैसे हवा में कह दिया कि अब नहीं, ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होता। कॉम्पिटिटिव एग्जाम जब लगाया जाता है ना, तो वो यही सोच के लगाया जाता है कि उससे हमारे पास बहुत ब्रिलियंट टीचर आएंगे। अब नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट में आठ नौ दस लाख स्टूडेंट बैठते हैं, कंपटीशन के थ्रू ही तो हम बाहर अच्छे स्टूडेंट्स को निकालेंगे जो आगे जाके अच्छे टीचर बनेंगे। ठीक है ना। तो कॉलेजेस के लिए नेट जरूरी है। ठीक है ना। तो मैं इस बात को एक नोट के दिखा देता हूँ, जो इसका फाइनल जो कंक्लूजन है ना वो बहुत स्पष्ट लिखा हुआ है नोट में। देखना, बहुत बिल्कुल स्पष्ट लिखा हुआ है नोट में, दिखा देता हूँ। ये देखो, ये देखो, ये नोट है इसी डॉक्यूमेंट का, जो बहुत फाइनल सा बात है। इस बात को पढ़ लो आप, बिल्कुल कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। क्या बोला है इस बात में? PhD degree shall be mandatory recruitment for direct direct recruitment to the post of assistant professor in universities. ठीक है ना। कहां पे PhD डिग्री कहां पे मैंडेटरी है? यूनिवर्सिटीज के अंदर है, with the effect from first July 2021। ठीक है। However master degree with NET और PhD, देखो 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 यहां पे मास्टर डिग्री विद नेट और PhD, या तो आपके पास मास्टर डिग्री के साथ नेट हो या PhD हो, तो यहां पे मास्टर डिग्री के साथ NET will be continue to the minimum eligibility recruitment for direct recruitment to the post of assistant professor in colleges. बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो सीधी सी बात समझ में आई है, कॉलेजेस के अंदर रिक्रूटमेंट के लिए मास्टर डिग्री और नेट आज भी एलिजिबिलिटी है। तो नेट है ना, नेट वो कॉलेजेस में लेक्चरर बनने के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर बनने के लिए आज भी एलिजिबल है, जिसका मास्टर डिग्री और नेट है। तो ये कंफ्यूजन दूर हुआ कि नहीं ये बता दो प्लीज़। ये फाइनल बात देख के रखना आप, ठीक है ना। यही बात है जो आपको मैं बतानी थी। बहुत से लोग कंफ्यूजन में थे, लेकिन अब बात कंफ्यूजन की है तो हमारा फर्ज बनता है कि आप उसको क्लियर करें। तो अब क्या तीन बातें याद रखनी है?
अगर आप किसी यूनिवर्सिटी के अंदर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट चाहते हो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए तो PhD Compulsory है, मैंडेटरी है। बात वन, ठीक है। बात सेकंड, बात सेकंड ये है कि अगर कॉलेज के अंदर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अप्लाई करते हो कॉलेज के अंदर, तो मास्टर डिग्री विद नेट आप एलिजिबल हैं, ठीक है ना, बात समझ में आ गई। और तीसरी बात, अगर आप कॉलेजेस में प्रमोशन की बात करते हैं, प्रमोट होने की बात करते हैं, तो आपको PhD की ज़रूरत होगी। ये बातें हैं, ये आपको ध्यान रखनी है। तो अब आपको क्लियर हो गया कि नेट का क्या वैल्यू रहेगा, ठीक है ना, PhD की क्या रहेगी। अब बात समझ में आई कि नहीं आई? तो नेट करिए, फिर अच्छे से अपना PhD भी कर लीजिए, तो, अ, रिक्रूटमेंट, फिर अपना प्रमोशन, सारी चीज़ें हो जाएगी। और ये तो अप टू you है, आप क्या करना चाहते हैं, ठीक है ना, मेरी बात समझ रहे हो। PhD के साथ साथ भी बहुत से स्टूडेंट नेट की तैयारी करते हैं, अगर उनको गाइड से टाइम मिलता है या वो अपना टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा करते हैं तो सब कुछ हो सकता है। तो डिपेंड्स ऑन you. हमें सिर्फ एक कन्फ्यूजन दूर करना था, वो I think आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा, ठीक है ना। तो ये बात आपको दिख रही होगी, अच्छे से ध्यान रखना, ये, अ, जो गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है वहीं से है, ठीक है ना, तो अच्छे से ध्यान रखना। तो आप प्लीज़ इसी तरह से अच्छे से खुश रहें और तैयारी करते रहें। किसी भी, अ, चीज़ों को है ना नेगेटिव मत लिया करो, है ना। बहुत सी कोई भी बात, कोई भी र्यूमर फैलता है तो आप पता ना हथियार डाल देते हैं, बस अब हो गया, ऐसा नहीं होता, ये गलत एटीट्यूड होता है। मेरी बात समझ रहे हो आप? चित्त को रिलैक्स रखो, मन को शांत रखो, प्रेजेंट में जीने की कोशिश करो, ठीक है ना। आप पास्ट और फ्यूचर की बातें बहुत सोच सोच के परेशान हो जाते हैं, क्यों ऐसा? आज का दिन है ना, आज का दिन इसको अच्छे से जियो, ईमानदारी से जियो, ऑनेस्टली वर्क करो और बढ़िया से काम करके सो, बड़ा अच्छा लगेगा आपको। डेली का सोचा करो कि आज क्या करना है, बहुत लंबी प्लानिंग काम नहीं आती आजकल, देख ही रहे हो आप ना, पीछे का ज़्यादा सोचा करो, बिल्कुल आज में मस्ती से रहा करो, खुशी से रहा करो, नेगेटिविटी को बिल्कुल पास नहीं आने देना है। हमेशा हमारे दिल दिमाग में शांति होना चाहिए, हमें पॉजिटिव रखना चाहिए। अगर आप ईमानदारी से काम कर रहे हैं, 100% आपके साथ बहुत अच्छा होगा, ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ। बस आप खुश रहिए और इसी तरह से काम करते रहिए। All the very best, thank you, thanks a lot friends.